Best Laptop brands कौन से हैं इंडिया में अगर आप म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए अपना लैपटॉप बाय करने का प्लान कर रहे हो, बिगिनर एंड इंटरमीडिएट के लिए एंड एक प्रोफेशनल लेवल म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हो मेरे यूट्यूब चैनल पर क्वेश्चंस आते रहते थे related to laptop buying guide. मुझे पीसी लेना है for music production for my home studio, तो कौन सा लैपटॉप लूँ, कौन सा पीसी लूँ, ऐसे क्वेश्चंस आते रहते थे। तो मुझे ये डिसाइड करना था कि ये वीडियो मैं कब बनाऊँ। तो रिसेंटली मैंने अपने होम स्टूडियो सेटअप में एक न्यू लैपटॉप एडअप किया है। उसको जानने से पहले कि कौन सा लैपटॉप लिया है, विद क्या स्पेसिफिकेशन लिया है, वो जानने से पहले हम इस वीडियो में आज जानने वाले हैं best laptop for music production. एक पीसी भी ले सकते हो, एक लैपटॉप भी ले सकते हो, दोनों के अलग अलग यूजेज है, वो भी हम जानेंगे। बट आज की वीडियो में क्या क्या टॉपिक हम कवर करने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। हम इस वीडियो को दो कैटेगरी में डिवाइड करने वाले हैं, एक बिगिनर एंड इंटरमीडिएट के लिए एंड एक प्रोफेशनल लेवल म्यूजिक प्रोडक्शन के लिए, और भी मतलब मल्टीटास्किंग के लिए अगर आपको लैपटॉप लेना है तो क्या क्या चीज़ें उसमें होनी चाहिए, कैसी स्पेसिफिकेशन होनी चाहिए, क्या कॉन्फ़िगरेशन होनी चाहिए, वो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो स्टार्ट मैं दोनों कैटेगरी को साथ रख के करूँगा, एक प्रोफेशनल और एक इंटरमीडिएट एंड बिगिनर को। जब भी आप अपने म्यूजिक प्रोडक्शन के लिए लैपटॉप या पीसी में डिसीजन लेना चाहो तो सबसे पहले अपनी यूसेज पर डिपेंड करता है आपकी कि अगर आपने काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल करना है तो आपको एक लैपटॉप की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप घर पर रहकर ही स्टूडियो सेटअप करना चाहते हो, मतलब होम स्टूडियो घर पर ही रखना है, तो आप एक पीसी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो जैसे अगर आप किसी के साथ कोलैबोरेशन करते हो तो आपको अपना लैपटॉप उसके स्टूडियो पे लेके जाना पड़ सकता है या फिर उसको आपके स्टूडियो में आना पड़ेगा, तो उसके लिए एक लैपटॉप बेटर ऑप्शन है। बट अगर आपका पर्पस है कि अपने होम स्टूडियो सेटअप घर पर ही करना है और आपको जो इक्विपमेंट है इधर उधर लेके जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जैसे कि अगर किसी के साथ कोलैबोरेशन कर रहे हो तो उसको आप अपने होम स्टूडियो में ही बुलाओगे, आप कहीं बाहर नहीं जाओगे, तो आप एक पीसी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। कॉन्फ़िगरेशन दोनों लैपटॉप एंड पीसी में सेम ही होगी, जो मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि अगर आप अपने होम स्टूडियो सेटअप के लिए एक लैपटॉप बाय करते हो और एक पीसी बाय करते हो, उसकी क्या एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज है। लैपटॉप की मैं सबसे पहले एडवांटेज बता देता हूँ कि बहुत ही ज़्यादा पोर्टेबल है, मतलब कॉम्पैक्ट है, आप हाथ में लाइट वेट है, इजीली कैरी कर सकते हो, कहीं भी ट्रैवल कर सकते हो उसको लेके जाकर, मतलब आपका हाथ में ही एक होम स्टूडियो सेटअप है। अगर आप एक माउंटेन पर जाके भी होम म्यूज़िक प्रोडक्शन करना चाहते हो, हेडफोन लगाए आप म्यूज़िक प्रोडक्शन वहाँ पर भी कर सकते हो, बीच पर जाके भी कर सकते हो, गाड़ी में भी कर सकते हो, कहीं भी इतना मतलब इतना ईजी टू यूज़ है कि आप कहीं भी इससे म्यूज़िक प्रोडक्शन कर सकते हो। बट अगर आप एक पीसी में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको घर पर ही रहकर जो भी काम करना पड़ेगा वो घर पर रहकर ही करना पड़ेगा और काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है, मतलब इसका एक सीपीयू होगा, एक इसका मॉनिटर भी आप साथ में रखोगे, माउस, कीबोर्ड, अलग अलग सब कुछ रखना पड़ता है अगर आप एक पीसी में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो। और दूसरी डिसएडवांटेज है कंप्यूटर की कि आपको ये इलेक्ट्रिसिटी के साथ यूज़ करना है, मतलब आपके घर पर कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी आनी चाहिए। अगर लाइट चली जाती है तो आपका एक जो काफ़ी हैवी प्रोजेक्ट अगर आपने बनाया होगा वो डिस्ट्रॉय भी हो सकता है। तो उसके लिए आपको एक यूपीएस में भी इन्वेस्टमेंट अलग से करनी पड़ेगी, वो भी काफ़ी ज़्यादा देर चलता नहीं है, पंद्रह बीस मिनट मैक्सिमम आधा घंटा चल जाएगा। बट अगर आपके पास एक Laptop है उसकी अलग से एडवांटेज है कि आप 10-12 घंटे या 5-6 घंटे जितनी भी आपकी बैटरी बैकअप होती है Laptop में उसको एडिशनली यूज़ कर सकते हो अगर आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी नहीं भी है। तो ये थी एक Laptop एंड एक पीसी की एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज। अब हम चलते हैं एक प्रोफेशनल एंड एक बिगिनर एंड इंटरमीडिएट लेवल पर कि आपको एक Laptop में क्या क्या ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहली ज़रूरत होती है कि प्रोसेसर आपका क्या होना चाहिए। राइजन का प्रोसेसर ले लो, आप इंटेल का प्रोसेसर ले लो, प्रोसेसर म्यूजिक प्रोडक्शन के लिए बिल्कुल मैटर नहीं करता, मैटर करती है उसकी स्पीड, कितना हैवी आपका प्रोसेसर है। तो पहले बात करते हैं इंटरमीडिएट एंड बिगिनर की। इंटरमीडिएट हो बिगिनर हो, इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते Laptop या पीसी बाय करने के लिए। आपको मैं सजेस्ट करूंगा आई फाइव मैक्सिमम है, अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हो I three के साथ स्टार्टिंग कर सकते हो, इंटेल का I three, Ryzen maximum Ryzen five तक आप जा सकते हो अगर आप एक बिगिनर या फिर इंटरमीडिएट हो। और प्रोसेसर की स्पीड एटलीस्ट दो से ढाई गीगाहर्ट्ज़ होनी चाहिए मैक्सिमम। और अगर आप एक प्रोफेशनल हो तो प्रोफेशनल में मैं आपको सजेस्ट करूंगा आई फाइव से अबव ही लें, I five, I seven, I nine लें। मैंने जो अभी रिसेंटली बाय किया वो आई सेवन इंटेल का प्रोसेसर है एंड थ्री गीगाहर्ट्ज़ मैक्सिमम उसकी स्पीड है। तो अगर आप एक प्रोफेशनल हो at least I seven, I five या I nine लीजिए, उसमें इन्वेस्टमेंट भी आपकी ज़्यादा लगेगी, आप प्रोफेशनल हो उससे आप अर्न भी करते हो तो आई सेवन, I nine आपके लिए बेनिफिशियल होगा। सेकंड चीज़ है रैम। अगर आप इंटरमीडिएट हो या बिगिनर हो एटलीस्ट आठ जी बी रैम तो ज़रूरी है आज के ज़माने में, क्योंकि चार जी बी का रैम का ज़माना चला गया। क्योंकि अब जितने भी आपके जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर्स आते हैं, एफ एल स्टूडियो ले लो, क्यूबेस ले लो, जितने भी आप लेटेस्ट सॉफ्टवेयर लेते हो तो वो काफ़ी ज़्यादा हैवी यूजेज के साथ आते हैं, मतलब उसमें काफ़ी ज़्यादा हैवी प्लगइन्स होते हैं, हैवी वी एस टीज़ होते हैं। बट अगर आप बिगिनर हो, सिर्फ वॉइस ओवर्स के लिए यूज़ करते हो Laptop को, तो I three आपका चल जाएगा, चार जी बी रैम भी चल जाएगी। ओडेसिटी अगर आप यूज़ करते हो एक सॉफ्टवेयर तो वेल इनफ है I three. मैं चाहूँगा कि आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट ना करो अगर आप बिगिनर हो। बट अगर आप इंटरमीडिएट लेवल पर पहुँच गए हो कि आप म्यूज़िक भी प्रोड्यूस करते हो, वीडियो एडिटिंग भी करते हो, मेरी तरह बीट्स बनाते हो एफ एल स्टूडियो के ऊपर, क्यूबेस के ऊपर, आप किसी भी सॉफ्टवेयर, किसी भी डॉ के ऊपर अगर आप बीट्स बनाते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा at least eight G B RAM ज़रूर लीजिए। बट अगर आप एक प्रोफेशनल हो तो एटलीस्ट सोलह जी बी रैम तो ज़रूरी ही पड़ेगी, क्योंकि उसमें आपको मतलब काफ़ी हैवी डॉज है, लाइक एफ एल स्टूडियो में उसमें काफ़ी ज़्यादा आपने प्लगइन्स लोड किए हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट आप उसमें वी एस टीज़ यूज़ करते हो, तो सोलह जी बी की रैम तो ज़रूरी पड़ेगी, क्योंकि आपकी प्रोसेसिंग जो स्पीड है, रेंडरिंग होती है, जैसे आप कुछ हैवी प्रोजेक्ट लोड करते हो अपने किसी भी डॉ में, तो एटलीस्ट सोलह जी बी की रैम तो ज़रूरी पड़ती है प्रोसेसिंग की, क्योंकि अगर आपने रेंडर करना है, रिकॉर्ड करना है और काफ़ी ज़्यादा आपको उसमें इफेक्ट्स लगाने हैं, रिवर्ब कंप्रेस कर रहे हो आप, डिले लगा रहे हो, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट अगर आप कोई भी प्लगइन्स यूज़ कर रहे हो सॉफ्टवेयर।
मैं हार्डवेयर की बात नहीं कर रहा हूँ, तो आपको एटलीस्ट सोलह जी बी की रैम ज़रूरी है। वही बात करते हैं जैसे मैंने आपको बताया इंटरमीडिएट की, तो वहाँ पर चार या आठ जी बी आपकी रैम चल जाएगी, क्योंकि अगर आपने सिर्फ ऑडेसिटी, सिर्फ रिकॉर्डिंग एंड वॉइस ओवर्स करना है तो उतनी रैम आपके लिए कैपेबल है। Laptop या पीसी आप जब लेने जाओ तो तीसरी चीज़ जो मैटर करती है वो होती है स्टोरेज कैपेसिटी। अगर आप इंटरमीडिएट हो, बिगिनर हो, तो एटलीस्ट 512 तो आपको Laptop में या फिर अपने पीसी में स्टोरेज कैपेसिटी रखनी ज़रूरी है। एचडीडी रख सकते हो अगर आपका बजट इतना ज़्यादा नहीं है, बट एसएसडी ले रहे हो तो आप एटलीस्ट ढाई सौ जी बी से स्टार्ट ज़रूर करें। बट अगर आप वहीं एक प्रोफेशनल हो, ज़्यादा आप मतलब सॉफ्टवेयर डोज अपने मतलब मल्टीटास्किंग यूज़ करते हो, लाइक फॉर एग्जांपल आप वीडियो एडिटिंग, एडिटिंग भी करते हो तो आपके हैवी प्रोजेक्ट्स काफ़ी ज़्यादा होते होंगे। जैसे आप फोर के वीडियो एडिट करते हो, एट के करते हो, जितनी भी मैक्सिमम लेवल के पिक्सल्स आप यूज़ करते हो वीडियो एडिटिंग में, आप प्रीमियर प्रो यूज़ करते हो, फिल्मोरा यूज़ करते हो, काफ़ी ज़्यादा जो सॉफ्टवेयर है वीडियो एडिटिंग के, म्यूज़िक प्रोडक्शन के साथ मल्टीटास्किंग के लिए अगर आप प्रोफेशनल हो तो एटलीस्ट आपको जो स्टोरेज है वो एक टेराबाइट तो ज़रूर रखनी है। एसएसडी में भी आप 500 से एक टेराबाइट रखिए अगर आप एक प्रोफेशनल हो। वहीं अगर आप एक बिगिनर या फिर इंटरमीडिएट हो, वहाँ पर आपके लिए 512 से एक टेराबाइट चल जाएगी, मैक्सिमम एक टेराबाइट एचडीडी भी चल जाएगी। एसएसडी और एचडीडी में क्या फ़र्क होता है मैं आपको पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ। एसएसडी होती है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ प्रोसेसिंग करती है आपके डेटा जो अपने मतलब अगर एक्सपोर्ट करना है या फिर आप कहीं से अपने Laptop में ले रहे हो तो उसकी स्पीड जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है। बट वहीं एसएसडी काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होती है as compare to H D D. H D D हमारे मतलब ट्रेडिशनल टाइम से चलती आ रही है। आप, आपके जो पीसीज होते थे उसमें एच डी डी होती थी, बट अब रिसेंट टाइम में एस एस डी का काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ चल पड़ा है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है आपके डेटा को प्रोसेस करने में। अगर आप कोई अपना प्रोजेक्ट लोड कर रहे हो आप अपने किसी भी डो में तो वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट प्रोसेस होता है। अगर आप किसी चीज़ को रेंडर कर रहे हो, आपका गाना बन गया, एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट एक्सपोर्ट होता है अगर आपने अपने Laptop में एसएसडी इंस्टॉल करी है। अगर आप प्रोफेशनल हो, एक टेराबाइट नहीं लोड कर सकते, इतना आपका बजट नहीं है, आप 500 सौ जी बी एस एस डी भी रख सकते हो और अपने प्रोजेक्ट्स के लिए आप एक्सटर्नल एक हार्ड ड्राइव ले सकते हो। मैंने भी एक ली हुई है, मैंने अपने प्रोजेक्ट्स के लिए जो मैं वीडियो एडिटिंग वगैरह करता हूँ उसके लिए मैंने दो टेराबाइट की एडिशनली ये हार्ड ड्राइव रखी हुई है। अगर मैंने कुछ एडिटिंग करना है Laptop में या फिर मोबाइल में भी अगर मैं एडिटिंग करता हूँ तो आप अपना डेटा इसमें स्टोर करके रख सकता हूँ। बट वहीं अगर मेरे को अपना ये डेटा अपने Laptop में प्रोसेस करना है तो मैं इसके थ्रू अपने एसएसडी में प्रोसेस करके यूज़ कर सकता हूँ, अपने डॉज में, अपने वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में। तो अगर आप एक प्रोफेशनल हो, जैसा मैंने बताया, एक टेराबाइट तक आप रख सकते हो। Laptop बाय करने जाते हो तो ग्राफिक्स की काफ़ी ज़्यादा नॉलेज अगर आपको नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ, म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए ग्राफिक्स बिल्कुल भी मैटर नहीं करते, ग्राफिक कार्ड्स बिल्कुल भी मैटर नहीं करते। वहीं अगर आपको वीडियो एडिटिंग करनी है, गेमिंग भी करनी है, अपने मतलब आप मल्टीटास्किंग करते हो तो ग्राफिक्स के लिए आप जा सकते हो। उसके लिए मुझे इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो मैं आपको ऑनेस्टली नहीं बता पाऊंगा। बट म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए अगर आप Laptop बाय करने जा रहे हो तो ग्राफिक्स अपने दिमाग से निकाल दीजिए, कुछ मैटर नहीं करता अगर आप Laptop बाय करने जा रहे हो फॉर म्यूज़िक प्रोडक्शन।
अगर Laptop बाय करने जा रहे हो फॉर म्यूज़िक प्रोडक्शन, मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, एडिशनली एक हार्ड ड्राइव ज़रूर रखिए अपने साथ अपने डेटा को स्टोर करने के लिए। एक टेराबाइट तो आजकल मतलब बेसिक था, पहले ज़माने में होती थी, अब आजकल दो टेराबाइट या चार टेराबाइट की हार्ड ड्राइव हार्ड ड्राइव चलती है और मतलब उतने ही बजट में मिल जाती है जितने बजट में पहले एक टेराबाइट मिलती थी। तो एटलीस्ट दो या चार टेराबाइट की हार्ड ड्राइव अपने साथ ज़रूर रखिए फॉर स्टोरिंग योर प्रोजेक्ट। तो अब बात करते हैं कि Best Laptop ब्रांड्स कौन से हैं इंडिया में अगर आप म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए अपना Laptop बाय करने का प्लान कर रहे हो। बेसिक बेसिक में या फिर मैं एडवांस लेवल पे जाऊँ, एडवांस कुछ नहीं है, सभी जो बेसिक ब्रांड्स है लाइक HP वो एडवांस लेवल के लैपटॉप्स भी बनाती है, डेल बेसिक भी बनाती है, एडवांस भी बनाती है, मैकबुक भी आपके बेसिक बनाती है, एडवांस बनाती है। तो सभी ब्रांड्स का ऐसा कुछ नहीं है कि मैकबुक सिर्फ एडवांस लेवल बनाती है, उनका प्राइस जो रेंज है वो एडवांस कह सकता हूँ, बट वो भी बेसिक लैपटॉप्स बनाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा HP is one of the good brand for buying laptops for your music production and then Dell, Acer, Lenovo. मैंने जो अभी रिसेंटली एड अप किया अपने होम स्टूडियो सेटअप में वो है लेनोवो का आई सेवन योगा एक्स वन। और अगर मैं ब्रांड्स के नाम बताऊं तो एसर भी अच्छा ब्रांड है, मैकबुक भी अच्छा ब्रांड है फॉर म्यूज़िक प्रोडक्शन। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताऊं HP का कितनी रेंज से ये आपका Laptop स्टार्ट होगा। अगर आप एक बिगिनर हो, बिगिनर के लिए, इंटरमीडिएट के लिए तीस से चालीस हज़ार के बजट में आपको न्यू Laptop मिल जाएगा। वहीं अगर आप एक प्रोफेशनल लेवल अपना Laptop लेना चाहते हो तो आई सेवन आई नाइन आपको एटी टू वन लाख की रेंज में आपको Laptop मिलेंगे। एटी से नीचे भी मिल सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स के। तो HP का अगर आप Laptop लेने चाहते हो और एक प्रोफेशनल हो आई सेवन की, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में सभी जो म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए कैपेबल लैपटॉप्स है बेसिक एंड एडवांस लेवल के, उनके लिंक्स डाल दूंगा, अगर आप देखना चाहो वो देख सकते हो। मैंने जो रिसेंटली अपने लिए Laptop लिया वो लेनोवो का लिया आई सेवन, मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन है। तो ये है वो Laptop जो मैंने रिसेंटली अपने होम स्टूडियो सेटअप में एडअप किया, लेनोवो का एक्स वन योगा। आप स्पेसिफिकेशन आपको शायद नज़र नहीं आ रही होगी, मैं स्क्रीनशॉट डाल के आपको दिखा देता हूँ। तो ये है कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस। अगर आप ऑनलाइन बाय करोगे इसको अराउंड दो लाख रुपए का मिलेगा। अगर आप लेनोवो के कहीं से भी मतलब ऑफलाइन भी बाय करते हो अराउंड डेढ़ लाख से दो लाख रुपए का मिलेगा। ये Laptop है fully convertible, fully touch screen, इसके साथ एक स्टिक भी मिली है। आप अगर आर्टिस्ट हो, पेंटिंग वगैरह करना चाहते हो तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आप जैसा देख सकते हो फुली कन्वर्टेबल है। जैसे मैंने इसको फोल्ड अप किया और ये जो कीज़ है वो अपने आप लॉक हो जाती है। अगर मैं ऐसे इसे टैब की तरह भी यूज़ करना चाहूँ, आप जैसा देख सकते हो इसको टैबलेट मोड भी कर सकता हूँ। जैसा आप देख सकते हो ये एक टैब की तरह भी यूज़ कर सकते हो। आप म्यूज़िक प्रोडक्शन कर रहे हो, बेड पे बैठे हुए <laughs> म्यूज़िक प्रोडक्शन कर सकते हो, गाड़ी में चलते चलते म्यूज़िक प्रोडक्शन कर सकते हो। मतलब काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है।
तो ये था मेरा रिसेंटली बाय किया हुआ होम स्टूडियो सेटअप में Laptop. आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, यूज़फुल लगी होगी। लाइक करके मुझे ज़रूर बताइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या यूज़फुल लगा आपको वीडियो में। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि जब भी मैं आपके लिए होम स्टूडियो या म्यूजिक इक्विपमेंट रिलेटेड कोई भी नई वीडियो लेके आऊँ आपको नोटिफिकेशन से उसका पता लग जाए। Thank you, keep watching CampusEmo and peace out.